SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वक्त हमारे साथ बैठे हुए हैं प्रेम शांग premsagar pandey। शाहपुर प्रखंड के एक गांव है भीमपट्टी, भीमपट्टी के रहने वाले हैं और खुटहा पंचायत के अंतर्गत आता है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि ये जो Bhojpur की सरजमी है, जसो आगर है, Bhojpur में एक से एक लोग, एक से एक वीर पुरुष पैदा हुए हैं और इसी में हमारे साथ हैं premsagar pandey, जो एक बहुत ही सुंदर कवि हैं और अपने कविता से और अपने अच्छे अच्छे शब्दों से लोगों को प्रभावित करने का शुरू से ही इनका काम। हालांकि उम्र तो बहुत ही कम है, लेकिन तजुर्बा यदि देखा जाए तो बहुत बड़ी है। लोगों के दिलों में स्थान बनाने का एक जो एक्टिविटी होनी चाहिए वो कुशल एक्टिविटी इनके अंदर स्पष्ट तौर से झलकती है। संजोग से आज हमारी मुलाकात इनसे हुई है। आइए रूबरू कराते हैं, बात करते हैं।
जी, बढ़िया है भैया।
कैसे हैं?
सबसे पहले आपको बहुत आपको और आपके चैनल को बहुत-बहुत आभार, जो आपने हमें साक्षात्कार लेने के लिए अपना बहुमूल्य समय दिया और आपके सभी सुधी श्रोताओं को प्रणाम।
आ, premsagar बाबू, निश्चित तौर से कहीं ना कहीं जो कवि होते हैं वो बिना कुछ देखे, बिना कुछ समझे हर इंसान के भाव को समझ जाते हैं।
जी।
और हालांकि भोजपुरी में कहावत भी है कि जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचते हैं कवि।
कभी जी।
तो आप लोग सोच वहाँ तक पहुँच जाती है। दर्शकों को थोड़ा सा अपने कविता के कुछ मुखौटे या कुछ भी यदि नया क्रिएट किए हों या पहले से कुछ हो तो थोड़ा सा सुनाएं।
तो चलिए एक मेरी काफ़ी पॉपुलर लाइन रही है कि <clears throat> यकीन माने हिसाब सबका होगा। वैसे ये हर मंचों से पढ़ते हैं कि यकीन माने हिसाब सबका होगा, किसी का आज तो किसी का कल होगा। यकीन माने हिसाब सबका होगा, किसी का आज तो किसी का कल होगा। हम हम इतने शरीफ थोड़े ना हैं कि हर बात भूल जाए। हम इतने शरीफ थोड़े ना हैं कि हर बात भूल जाए। संयम रखे, तारीखों पे सजा का ऐलान ज़रूर होगा, तारीखों पे सजा का ऐलान ज़रूर होगा।
क्या बात है, क्या बात है भाई। आ, बड़ा शानदार तरीके से कविता को रखते भी हैं आप, हर शब्द को रखते हैं, बड़ा अच्छा लगता है।
जी।
आ, बहुत सारे रिवार्ड वगैरह भी आपको मिले हैं, थोड़ा सा हम चाहेंगे कि दर्शकों से।
जी। जी, तो सबसे पहले अ, हमें मिलने का तो अभी 17-18 राज्य सरकार से मिल चुकी है, जिनमें से अभी तत्काल में देखा जाए तो उत्तराखंड सरकार से साहित्य गौरव सम्मान मिला, हिमाचल प्रदेश से काव्यश्री सम्मान मिला, उसके बाद नेपाल से मिला हिंदी साहित्य सेवा सम्मान, नरकटियागंज से सम्मान मिला, फिर उत्तर प्रदेश से मिला, ऐसे करके बहुत सारे
हम्म, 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 हम्म। मतलब पूरे हिंदुस्तान में आप भ्रमण करते रहते हैं, जहाँ जहाँ कवि सम्मेलन होता है।
जी, जी, जी। जी, जी, जहाँ से आमंत्रण आता है, वहाँ पे उपस्थित होते हैं।
हाँ, अभी तक कितने सम्मेलन में शामिल हुए?
अब तक मान के चलिए कि 60 से अ, 60-70% लगभग हाँ, 70-80 कवि सम्मेलन कर चुके हैं।
क्या बात है, क्या बात है। इतने कम उम्र में और इतने सारे सम्मेलन, कहीं ना कहीं मैं आपको बता दूं कि एक बहुत ही होनहार होनहार और अच्छे विद्वान हैं। premsagar pandey अपने आप में एक प्रतिभा आप देख सकते हैं, चेहरे से भी एक अलग की चमक है और काफ़ी ही सुंदर व्यक्तित्व के इंसान हैं। जब भी बोलते हैं मीठा बोलते हैं, अच्छा लगता है, इनकी हर अदायगी अच्छी लगती है। और काफ़ी दिनों से हम लोग संयोग बना रहे थे कि मुलाकात हो, लेकिन मुलाकात नहीं हो पा रही थी। कहीं ना कहीं व्यस्तता तो रहती ही है, चूँकि हम लोग पत्रकार हैं तो कहीं ना कहीं व्यस्तता रहती ही है, लेकिन मिलना हम भी चाह रहे थे, जितने बेचैन आप थे उतने बेचैन हम भी थे, लेकिन कुछ तो मजबूरियाँ होगी।
जी, कौन चाहता है आज, कौन चाहता है अपनों से जुदा होना, लेकिन मजबूरियों की बात और है।
और क्या? हाँ हाँ, क्या क्या बात है, क्या बात है।
जी।
तो और क्या सुनाना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
तो चलिए अपनी एक जो मेरी सबसे ज़्यादा पॉपुलर लाइन रही है, किसी भी मंच पे चले जाएं, उस मंच पे अगर तीन चार बार ना सुनाए तो वो मंच से उतरने नहीं देते हैं कि बात ये नहीं कि बात नहीं, बात ये नहीं कि बात नहीं, बात करने की अब बात नहीं, बात ये नहीं कि बात नहीं, बात करने की अब बात नहीं, बात तो बहुत करनी है दिल की, बात तो बहुत करनी है दिल की, लेकिन जो बात थी अब वो बात नहीं, जो बात थी वो बात नहीं।
क्या बात है, जो बात थी वो बात ही नहीं। तो बात करने की तो बहुत बात है, लेकिन जो बात थी वो बात ही नहीं।
जी। बात ही नहीं।
क्या बात है, क्या बात है। तो ब- इस तरह के आप लोगों को अपने कविता से, अपने शेरो शायरी से लोगों को प्रभावित करने का काम करते हैं।
तो जी।
क्या क्या चीज़ में रुचि है?
जी, वैसे हम थोड़ा सामाजिक सरोकार ज़्यादा लिखते हैं, क्योंकि ऐसे है कि मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा एक्सेस एक्सपेरिमेंट हुए हैं, जिसको मन चाहा कि प्रेम सागर के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट कर दिया जाए, क्योंकि शुरुआती दौर में हमने काफ़ी संघर्ष किया।
हम्म, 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 हम्म,
भले आज premsagar pandey जो भी दिखे किसी को, लेकिन दो हज़ार पंद्रह सोलह में हमने एक मंच की तलाश में पता ना कितनी ठुकरें खाई, कहाँ कहाँ भटके, लेकिन ये हुआ कि एक मंच की लालच देके लोगों ने हमारा बहुत यूज़ किया कि काम कराए, कुछ कराए, पैसा नहीं दी, जो एक, एक जो भी होता है, इस तरह से बहुत ज़्यादा मतलब कि हमें मतलब परेशान किया गया।
हम्म।
लेकिन अंततः माता बागेश्वरी की कृपा हुई और पहला मेरे कवि सम्मेलन लखनऊ के हजरतगंज चौक पे हुआ था और प्रियांशु वात्सल्य के वो आयोजन में हुआ था, तो वहाँ पे हम गए थे और वहाँ से माता बागेश्वरी की कृपा हुई, फिर अपना पूरा भारत भ्रमण शुरू हो गया।
अच्छा, ब- premsagar pandey जी, थोड़ा सा स्तब्ध हैं हम, आ, या सोचने पर मजबूर हैं, थोड़ा सा क्लियर करेंगे आप। अधिकांशतः युवा पीढ़ी में हीरो बनने का शौक है, गायक बनने का शौक है, अ, किसी को I S I P S बनने का शौक है, सबका अपना अपना शौक है। कवि का शौक आपके मन में कैसे है?
चलिए एक किस्सा बताते हैं। आज से लगभग छः साल पहले की घटना है। आ, ये ठंडा का मौसम ही था, दिसंबर का महीने था। आनंद पांडे हैं, वो बड़े भी हम लोग साथ में पढ़ते थे, तैयारी करते, हम लोग भी कहीं ना कहीं जुनून था कि इनकम टैक्स ऑफिसर का तैयारी करते थे। सच्चाई ये भी है कि हम भी उसी लाइन में थे।
कौन है आनंद पांडे? कहाँ के?
आनंद पांडे अभी रक्षा मंत्रालय में हैं, यहीं हम लोग साथ में पढ़ते थे अभी दिल्ली में। तो वो पांडेपुर के हैं।
कहाँ के रहने वाले हैं? अच्छा अच्छा।
तो हम लोग बात करने थे ऐसे ही एक डॉक्टर कुमार विश्वास जी का इंटरव्यू था आपकी अदालत में।
हम्म,
हम देखे तो उससे पहले हमें कवि सम्मेलन का क क्या होता है ये भी पता नहीं था, ये सच्चाई है।
हम्म हम्म
सबसे पहले मतलब कि अपनी कहीं ना कहीं स्पष्टता आपके चैनल के माध्यम से ही बता रहे हैं कि उस टाइम तक हमें ये पता नहीं था कि कवि सम्मेलन होता क्या है, कवि क्या होते हैं, डजेंट मैटर, मतलब केवल किताबें हम पढ़े थे।
हम्म।
तो वो जो कहीं ना कहीं साक्षात्कार था डॉक्टर कुमार विश्वास जी का, वो हमें बहुत प्रभावित किया। लगा कि यार हमें कुछ ये मन में था कि हमें मंच पे जाना है, लेकिन क्या करना है क्या नहीं करना ये पता नहीं था।
यानी कि कुमार विश्वास जी आपके आदर्श हैं।
जी जी जी। और तो उस टाइम हम देखे तो लगा कि नहीं यार ये आदमी जो हम जो चाहते हैं यही बोल रहा है, हमें जो चाहिए बोलने के लिए। हम सोचने फिर उसके बाद एक वीडियो देखे, दो वीडियो देखने, उस टाइम जियो का ज़माना थोड़ा बहुत आ गया था, तो उस टाइम पैसे घर से कम मिलते थे, तो जैसे तैसे करके वाईफाई लेके किसी से भैया रिक्वेस्ट थोड़ा एक वीडियो डाउनलोड कर लेने दो, ऐसे करके अपना काम चलता था। फिर वीडियो बहुत सारे देखे, उसके बाद एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ऐसे करके बहुत सारी अशुद्धियाँ हुई, गलतियाँ हुई। और सच्चाई ये है कि <coughs> साहित्यिक रूप से जो मेरी पहली कविता थी वो सबसे ज़्यादा विवादित थी।
हम्म।
और सच्चाई ये भी है कि विवादित तो थी, लेकिन लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद वही आई और साहित्यिक रूप से खारिज भी थी, लेकिन वो पसंद हुई।
हम्म।
वहाँ से थोड़ी सी आगे आदमी बढ़ा कि कविता लिखिए, कुछ त्रुटियाँ हुई, एक लाइन लिखिए, दो लाइन लिखिए। उस टाइम मतलब कि जो एक मार्गदर्शक चाहिए था, जो मतलब कि वास्तविक रूप में वो नहीं मिल पाए हमें। फिर धीरे धीरे योगेंद्र पांडे हैं यूपी के, उन्होंने काफ़ी मदद किया, सुधार किया हमारे अंदर, जितने भी लेखे लिखावट थी उसमें संशोधन किए। फिर वहाँ से धीरे धीरे आदमी आगे बढ़ा।
यानी कि आपने ठान लिया था कि कुमार विश्वास की तरह मुझे भी बनना है।
जी।
गलतियाँ होती गई, लोग मिलते गए सुधारने वाले, और एक ना एक दिन आपको लगा कि मुझे एक अच्छे कवि के रूप में लोग देखेंगे, तो धीरे धीरे आप प्रयासरत हैं और लोगों ने पसंद करना स्टार्ट कर दिया। और लगभग पचास साठ जगह इन्होंने अपना प्रोग्राम भी दिया, कवि हास्य सम्मेलन या कवि सम्मेलन में इन्होंने हिस्सा लिया, तमाम पुरस्कार से पुरस्कृत भी किए गए। और काफ़ी आज के समय में मैं आपको बता दूं कि premsagar pandey किसी परिचय के मोहताज नहीं है और अपने उदार विचार से काफ़ी धनी हैं, लोग इनको चाहते भी हैं और हर जगह इनको लोग बुलाते हैं। तो निश्चित तौर से ये जो भोजपुर है एक से एक प्रतिभावान लोगों से भरी हुई है, अच्छे अच्छे लोग हैं जो कि पूरे देश में नहीं विदेशों में भी अपना पताका फहरा रहे हैं। दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे?
बस यही कहेंगे कि आप लोग अपने कर्तव्य पथ पर निरंतर रहिए।
अपने भाव में कहिए, मज़ा आ जाएगा।
तो चलिए एक सुना देते हैं कि अभी तत्काल में आज ही लिखा हुआ है कि इसे आप लोग सुन लीजिए और उम्मीद करते हैं कि बहुत आप लोगों को मज़ा आएगा।
हाँ।
अभी एकदम नया नया लिखे हैं
हम्म।
कि हर हाँ नहीं एक मिनट सुन लीजिए कि यही सुना देते हैं। कभी हार तो कभी जीत लिख रहे हैं हम, ये आज से चार साल पहले की लाइन है कि कभी हार तो कभी जीत लिख रहे हैं, हम अपने ही हाथों अपनी तकदीर लिख रहे हैं।
हम्म हम्म
बस जब बहुत ज़्यादा निराशा हाथ लगी, बहुत ज़्यादा एक्सेस जिसे शब्दों में नहीं कहा जा सकता, तो उस टाइम मेरे अंदर से ये भावना आ गई।
हम्म हम्म
जब तक पीड़ा नहीं होता है अंदर अंदर से तब तक रचनाएं नहीं निकलती हैं, भले लोग कोई भी कुछ भी बोले।
लेकिन जब तक पीड़ा होती है तभी रचनाएँ बेहतर रचनाएँ निकलती हैं कि कभी हार तो कभी जीत लिख रहे हैं, हम अपने ही हाथों अपनी तकदीर लिख रहे हैं। रुके कदमों से ना परखा करो हमें, रुके कदमों से ना परखा करो हमें, हिमालय सा ऊँचा पहचान लिख रहे हैं, हिमालय सा ऊँचा पहचान लिख रहे हैं।
क्या बात है, क्या बात है, वेल डन, बहुत अच्छा लगा। premsagar pandey जी से आपको रूबरू कराए थे, आपने देखा और समझा। premsagar pandey एक युवा कवि हैं और जैसे आपने देखा कुमार विश्वास की तरह बनना चाहते हैं और उनके हर अदाकारी, उनके शेरो शायरी और उनके कविता से प्रभावित होकर इन्होंने ठाना था कि मुझे भी कुमार विश्वास की तरह बनना है और मुझे भी भूचाल लाना है, मुझे भी इतिहास रचना है, ताकि देश के किसी भी कोने में रहे तो लोग कहे कि ये Bhojpur के खुटहा पंचायत के आ, कौन गांव बताए थे, भीमपट्टी, भीमपट्टी के रहने वाला ये युवा ने इतिहास रचने की ठानी थी और इतिहास रच के दिखा दिया।
और भीमपट्टी का। और एक भोज-, ए, सबसे बड़ी एक वो, माता बागेश्वरी की एक कृपा से Bhojpur के हाथों में एक बहुत बड़ी उपलब्धि आई, जो हम तो नहीं मानते कि मेरे द्वारा आई, कि ये हो सकता है बहुत पहले भी आई हो, कि चौदह सितंबर, सॉरी चौदह जुलाई को एक कवि सम्मेलन हुआ जो विश्व रिकॉर्ड बनाया था और सौभाग्य से उस पुनीत कार्य में हमें भी सम्मिलित किया गया, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था उस, और उसी दिन Bhojpur ज़िले का नाम गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में दर्ज हुआ था और उसमें एक मेरा नाम premsagar pandey का भी है।
हाँ। हम्म। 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 क्या बात है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और इस तरह आप आगे बढ़ते रहिए और हमारे इस Bhojpur ज़िले का नाम रोशन करते रहिए। देखते रहिए SAMRIDHI NEWS CHANNEL। कैमरा पर्सन राजू के साथ मैं अशोक तिवारी। Thank you.